स्टार क्लासेस में स्वागत है आपका। आज हम लोग जीव विज्ञान के most important topic phylum Echinodermata को डिस्कस करेंगे। यहाँ से एग्जाम में प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। आइए डिस्कस करते हैं इकाइनोडर्मेटा को। इकाइनस मीन्स होता है स्पाइन और डर्मा मीन्स होता है स्किन। ऐसे जीव जिनके शरीर की त्वचा पर क्या हो, कांटे। यानी ये भी कह सकते हैं दोस्तों, इन जीवों के अगर शरीर होता है स्पाइन स्किन्ड एनिमल कहे जाते हैं, या इन्हें इनकी पूरी शरीर की सतह पर क्या पाए जाते हैं, छोटे छोटे क्या पाए जाते हैं, असंख्य कांटे नुमा संरचनाएं पाई जाती हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात दोस्तों यहाँ पर यह है कि इकाइनोडर्मेटा के जीव मोस्टली कैसे हैं, समुद्री हैं, यानी मैराइन वाटर में उपस्थित या पाए जाते हैं। अब इनका शरीर कैसा है दोस्तों, तो इनका शरीर गोलाकार है और साथ ही साथ नालवत है और ये देखने में पंचतई आकार के पाए जाते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात है, इनका जो शरीर होता है अंग स्तर संगठन पाया जाता है, ऑर्गन लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है किन जीवों में, तो इकाइनोडर्मेट में। अब सबसे इम्पोर्टेंट जो प्रश्न एग्जाम के लिए बनता है, इनका जो शरीर जो होता है वयस्क अवस्था में, तो पेंटामेरस रेडियल सिमेट्री देखने को मिलती है और साथ ही साथ लार्वा अवस्था कैसी होती है दोस्ती, तो बाइलेटरल सिमेट्री देखने को मिलती है। अब सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न एग्जाम का, स्टार फिश के लार्वा को क्या कहते हैं दोस्तों, तो स्टार फिश के लार्वा को बाइपिनेरिया लार्वा। supertet के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न और साथ ही साथ TGT के लिए एरिस्टोटल लैंटर्न किस जीव को कहा जाता है दोस्तों, तो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है सी आर्चिन को। किसको दोस्तों, सी आर्चिन को। अब इकाइनोडर्मेटा में हम लोग जिन सबसे इंपॉर्टेंट जीव को डिस्कस करते हैं तो उसे हम बोलते हैं स्टार फिश, और उनका आकार कैसा होता है, पंचतई, यानी इसी को कहा जाता है सितारा मछली। क्या कहा जाता है दोस्तों, सितारा मछली। और सितारा मछली को हम उनका आकार कैसा होता है, तो पेंटामेरस। कैसा होता है, पेंटामेरस। आइए नेक्स्ट प्रश्न को डिस्कस करते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो प्रश्न एग्जाम के लिए बनता है दोस्तों, इनका अंतःकंकाल इंडोस्केलेटन कैसा होता है, कैलकेरियस ऑस्किल्स पाए जाते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों यहाँ पर ट्यूब फीट जो इनकी होती हैं, यानी कह सकते हैं दोस्तों ट्यूब फीट किस में काम करती हैं, श्वसन में। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है एग्जाम का कि स्टार फिश श्वसन किस अंग द्वारा करती है, तो ट्यूब फीट के द्वारा। साथ ही साथ इकाइनोडर्मेटा के जीवों में और भी ऑर्गन्स पाए जाते हैं, जैसे डर्मल ब्रैंकी और या रेस्पिरेटरी ट्री। और सबसे इंपॉर्टेंट जो प्रश्न एग्जाम के लिए बनता है, डर्मल ब्रांकी को दोस्तों क्या बोलते हैं, तो डर्मल ब्रांकी को गिल्स कहा जाता है दोस्तों। क्या कहा जाता है, गिल्स। अब उत्सर्जन के लिए इसमें विशेष कोई अंग नहीं होता है, तो ये शरीर की बाह्य सतह द्वारा शोषण करते हैं। और उत्सर्जी पदार्थ के रूप में क्या उत्सर्जी करते हैं, तो अमोनिया को उत्सर्जित करते हैं। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न क्या है दोस्तों कि जितने भी जल में पाए जाने वाले जीव हैं वो मोस्टली किसका उत्सर्जन करते हैं, तो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। तो ये भी किसका उत्सर्जन करते हैं, अमोनिया का।
अब दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न बनता है ब्लड सर्कुलेशन इसमें ओपन टाइप प्रकार का होता है, यानी खुला रक्त परिसंचरण पाया जाता है। खुला मीन्स है इसमें धमनियाँ और सिराएँ नहीं पाई जाती हैं, रक्त इनके पूरे शरीर में प्रवाह होता है, ब्लड जो होता है पूरे शरीर में फ्लो होता है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात है इनमें जो ब्लड सर्कुलेशन होता है उस उसमें उसको क्या बोलते हैं, हीमल हीमल सिस्टम या पेरी हीमल सिस्टम इसमें देखने को मिलता है। अब सबसे इम्पोर्टेंट एग्जाम के लिए जो प्रश्न बनता है दोस्तों वो ये है कि वाटर वेस्कुलर सिस्टम इसमें देखने को मिलता जल संवहन तंत्र देखने को मिलता है और साथ ही साथ जल संवहन तंत्र को हम क्या बोलते हैं, ambulacral system. Most most important term है आपका एम्बुलेक्रल सिस्टम क्या है और किन जीवों में देखने को मिलता है दोस्तों, तो आप समझ लीजिए इकाइनोडर्मेटा के जीवों में वाटर वेस्कुलर सिस्टम या इसी को बोलते हैं एम्बुलेक्रल सिस्टम देखने को मिलता है। अब एम्बुलेक्रल सिस्टम से एक नलिका कनेक्ट होती है जिसे बोलते हैं मेड्रेपोराइट, और ये किसमें सहायता करती है तो लोकोमोशन में, या ये भी कह सकते हैं मेड्रेपोराइट पर कुछ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं, उन्हें बोलते हैं क्या, ट्यूब फीट। और ट्यूब फीट का काम क्या है दोस्तों, तो लोकोमोशन में वो भी हेल्प करती हैं। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को डिस्कस करते हैं दोस्तों। तो, तो ट्यूब फीट किसमें मुख्य महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, तो ट्यूब फीट श्वसन में भी और लोकोमोशन में। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की बात करें, ये कैसे होते हैं, खंड रहित इनका शरीर होता है और इनमें कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम देखने को मिलता है, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम देखने को मिलता है। और इनकी जो आहार नाल होती है वो कैसी होती है दोस्तों, सीधी या कुंडलित होती है। कैसी होती है, सीधी या कुंडलित होती है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, पावर रीजनरेशन इसमें देखने को मिलती है। कहने का मतलब ये जीभ को कई छोटे-छोटे भागों में अगर काट दें तो हर उस भाग से क्या डेवलप होती है, जीव विकसित हो जाता है। इसी को बोलते हैं पावर रीजनरेशन या पुनरुद्भवन की क्षमता। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका एग्जाम का, क्या सितारा मछली में पुनरुद्भवन की क्षमता पाई जाती है, तो आपका आंसर होगा हाँ, पावर रीजनरेशन स्टारफिश में पाई जाती है। अब कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि इकाइनोडर्मेटा से कौन-कौन से एग्जाम्पल्स बनते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट इसमें इकाइनस, जिसे हम बोल सकते हैं सी आर्चिन, क्या बोल सकते हैं, सी आर्चिन, और इसी में एरिस्टेटोलैंट्रिन देखने को मिलती है। साथ ही साथ इसमें एक लार्वा देखने को मिलता है जिसे बोलते हैं इकाइनोप्लूटियस लार्वा। कौन सा लार्वा, इकाइनोप्लूटियस लार्वा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसमें और भी कुछ सारे ब्रिटल स्टार है, सी कुकुम्बर यानी समुद्री खीरा है, फीदर स्टार या सी लिली जिसे एंटीडॉन बोलते हैं। ये जीव किस फाइलम से बिलोंग करते हैं, तो इकाइनोडर्मेटा के सदस्य हैं। मोस्टली हम लोग जो अध्ययन करेंगे स्टार फिश को अध्ययन करेंगे, तो काफ़ी अच्छे प्रश्नों को हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा और डिस्कस किया। और इसी के साथ हम नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।